कर रहे हैं Vedanta Ltd की। आज के दिन की बात करें तो छोटी मोटी गिरावट के साथ ही स्टॉक में हमको क्लोजिंग देखने के लिए मिली है। देख सकते हैं 520 के लेवल से स्टॉक ने रिजेक्शन लिया, गिरावट आई। तो इससे पहले जहां सपोर्ट लेके जंप दिखाया था 480 का लेवल, उसी के आसपास से अगेन स्टॉक में बायर्स एक्टिव होते नजर आए और अपने रेजिस्टेंस के पास 500 के आसपास ही स्टॉक क्लोजिंग दिखा गया है। बाउंस बैक के साथ 500 के आसपास स्टॉक हमको क्लोजिंग दिखा गया है। अगर चार्ट पैटर्न की बात करें तो चार्ट पैटर्न पॉजिटिव है, गिरावट के बाद जंप पर स्टॉक अपने हाई को ब्रेकआउट करता नजर आ रहा है। तो यहाँ से गिरावट आई है, जंप पर स्टॉक हाई को ब्रेकआउट करता नजर आ सकता है। तो नीचे की ओर 480 का लेवल जब तक ब्रेकडाउन नहीं होता तब तक वेदांता में रिकवरी के और अपसाइड के चांस बनेंगे। जिस दिन भी इस लेवल को ब्रेकडाउन कर गया तो फिर उसके बाद लगातार गिरावट दिखा सकता है। तो अब जैसा कि हम देख सकते हैं अपने रेजिस्टेंस के पास 500 के पास स्टॉक ने क्लोजिंग दी है, तो कल के दिन में इस लेवल का ब्रेकआउट दिखा सकता है। अगर इस लेवल को ब्रेकआउट कर जाता है तो 504, 505 तक का जंप देखने के लिए मिल सकता है। इस लेवल के ब्रेकआउट के बाद नेक्स्ट target 510 और इस बाउंस बैक के साथ फिर जो मेजर रेजिस्टेंस फेस करने वाला है 520 के लेवल पर। ये जो इसका आप हाई देख रहे हो, ये 520 का लेवल, ये मेजर रेजिस्टेंस फेस करेगा। अगर ट्रेंड की बात करें तो ट्रेंड है पॉजिटिव और मार्केट में भी आज के दिन रिकवरी देखने के लिए मिली थी, लेकिन जो वार के से रिगार्डिंग न्यूज़ है हमको उस पर नज़र रखकर ज़रूर चलना है, क्योंकि वहाँ अभी तक कुछ हमको स्टेबल होने की न्यूज़ नहीं है। तो वहाँ अगर कुछ ऐसी सिचुएशन आती है जो बैड न्यूज़ हो सकती है हमारे मार्केट के लिए, तो अगेन मार्केट में क्राइसिस देखने के लिए मिल सकता है। तो अब इसके चार्ट पैटर्न को देखें तो आपने सपोर्ट लेवल से ही सपोर्ट लिया है, बाउंस बैक के साथ 520 का target दिखा सकता है। और अगर 520 के यानी इस हाई को जिस तरह से जंपर हाई ब्रेकआउट होता है उस तरह से इस हाई को ब्रेकआउट कर गया तो 530 से लेके 540 तक का भी जंप हमको वेदांता दिखा सकता है। वीडियो एजुकेशन पर्पज़ के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं दे रहे।
अगर आप DEMAT ACCOUNT ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।